देखो हम तो यह बात को पहले से कहे रहे हैं क्युभी हमको जो लीगल हर्डल्स है, कॉम्प्लिकेशन है, जो कानूं है, विश्रिच करी को फोरेस्ट कंसरविशन एक्ट है, हो सबसे वड़ा बाता है, हम सरकाहिमाचल प्रदेश में जो फॉरेस्ट के लोग कहते हैं की और ग जयादा पानी छोड़ा, उससे जो है उनके शेत्रों में। ज्यादा पानी आने के वार पड़े को नुकसान वा है। तो अललग अलग शेत्रों में, परोम भी ठीजिदsti है हम मानते हैं। लिगलमाइनिंग जित선 लिड़ी हुःती है। पहले भी होती है, आज भी हो रही है, मगर वो इल्लीगल माइनिंग जो है, वो केवल और केवल कारण नहीं है, सबसे बड़ा कारण तो डाउनपोर है, बारिश की जो है, जुलाई महीने में और कोई 300% जो बारिश जादा हुई है, और तीन-चार दिन जब वो नुकसान हुआ, बारी नुकसान हुआ है, उसका तो आप ये मान के चलो कि 30% of the rainfall, जितनी पूरी मौनसून सिजन में 30% rainfall होई है, ये कारण है, ये बड़ता है। निशित रूप से, जैसे मुख्यमंतरी जी ने कहा है, क्योंकि जो रिवर, दरिया, नाले, खाले हैं, उसके किनारे लोगों ने अपने घर बना लिये हैं, घर बनाए, तो उन्होंने जो है, रुकावट पैदा की, अब आप देखिए कि बहुत सारी नदियां हैं, चाई य ब्यास है, ब्यास नदी के किनारे जो कुल्णू, मनाली और मंडी के स्ट्रेच में उसको छेडा गया है, लोग जो है वो नदी के जो अंदर घुसने की कोशिश किये, जब नदियों में कभी न कभी 10-15 साल बाद जो है वो भारी बार आएगी तो वो तो आप निशित पर नुकसान होगा, अभी मुख्यमंदरी जी ने कहा है कि हम हिमाचर प्रदेश में जो नदियां है उसके 100 में जो है वो कंस्ट्रक्शन को बैन करने जा रहे हैं, तो अब निशित रूप से कैमने जो है इसमें भी आने वाले समय में फैसला लेगी ताकि नदियों के किनार जो है जो है commercial activities है, केत है, residential houses है, ये ना हूँ. अभी तो देखो अभी तो सिरफ गटकरी जी ने ये बात कही है और उन्हें ने कहा है कि वो IIT मंडी और IIT रूड़की के लोगों को भीजेंगे और साथ में हमारी जो माइनिंग डेपार्टमेंट की टीम्स हैं, वो आकर के सर प्छले लोगों को हमको involve करने का होगा और किस तरह से नदी में से हम IIT बजरी को निकालेंगे और बीच से कम से कम बीच से निकालेंगे, अब अगर हम बीच में अगर वो डेवल डाउन होता, नदियों का लेवल डाउन होता तो साइडों में मारना ही पड़ती, अब सारी क लोगों को सारी नदी भर चुक है, वो पिछले मेरे ख्याल अगर हम 10-10 साल में अगर लगाएं तो कम से कम वो 10-15 मेटर जो मेट बेड़ नदियों का लेवल जो है वो बर उठ चुका है, और जब नदियों का लेवल उठा है तो पानी के मार भी जो है, साइडों में जो रह पर पड़ेगी तो निशित रूप से हमको जो नदी नाले हैं इसमें से रेत बजरी और पत्थर को निकालना को आप गटकरीजी ने का कि हम एक ऐसी टेकनोलोजी निकालेंगे और इतना स्ट्रॉंग रिवर बैड्स के किनारों को बनाएंगे ताकि स्ट्रॉंगेस से